हेलो एवरीवन, मैं एस के सिंह आज मैं बात करने वाला हूँ NEET PG 2023 में वैसे स्टूडेंट जिनका नीट स्कोर बहुत ही कम आता है, यानी कि जस्ट एलिजिबल या फिर क्वालिफाई नहीं हुए हैं, कुछ नंबर से चूक गए हैं। ऐसे में जो स्टूडेंट नीट स्कोर 200 किए हैं और कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और वो 185 या फिर 195 किए हैं और वो ओबीसी, एससी, एसटी से बिलोंग करते हैं उन स्टूडेंट के लिए, या फिर जो जनरल से बिलोंग करते हैं और जनरल स्टूडेंट के 200 या फिर इससे ज़्यादा या फिर 300 या 350 आता है, इस कंडीशन में आपको कौन-कौन से ब्रांचेज मिल सकती है, साथ में क्या कट ऑफ रिवीजन होगा, इन सारे चीज़ों को आपको बताऊंगा। और NRI कोटे की सीटें क्या होती है, MANAGEMENT कोटे की सीटें कैस-, कैसे ली जाती है, MANAGEMENT कोटे की सीटें कहाँ कहाँ पे अवेलेबल है, NORMAL FEE वाले कॉलेज में क्या-क्या बजट जा सकती है, कौन-कौन से स्टेट में मिल सकती है। साथ में आपको फ्री सर्विस प्रोवाइड की जाएगी। इसके लिए आपको दिए हुए स्क्रीन पे नंबर या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, वहाँ पे आप कॉल करके सर्विसेज ले सकते हैं। एक Google form दिया हुआ है, चाहे तो आप उसको फिल कर सकते हैं। इसके बाद हमारी टीम, हमारे काउंसलर आपको कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे और आपको सही और सटीक इन्फॉर्मेशन देंगे। फ्री सर्विस उन स्टूडेंट को मिलेगा जो जस्ट एलिजिबल हैं, यानी कि लगभग 300 से नीचे, या फिर जो एलिजिबल नहीं हुए हैं कट ऑफ रिवीजन के बाद जो एलिजिबल होंगे। बहुत सारे स्टूडेंट का फ़ोन कॉल आ रहा है, बोल रहे हैं कि सर इस साल बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि कट ऑफ रिवाइज नहीं होगा, होगा भी तो three thirty two forty marks down जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कभी नहीं होता। राउंड 1 राउंड 2 के बाद जो भी वैकेंसी बच जाती है और बैठने के बाद खास करके जो सीटें बचती है नॉन क्लिनिकल ब्रांच के बचती है और MANAGEMENT कोटे और NRI कोटे की सीटें बचती है, जिसका फ़ी काफ़ी हाई होता है, क्वालिटी अच्छा नहीं होता कुछ कुछ कॉलेज को, तो काफ़ी सीटें बच जाती है। इसके वजह से सीटों को देखते हुए कट ऑफ रिवाइज की जाती है, सीट और स्टूडेंट को देखते हुए। और ये रिवीजन जो आपको कट ऑफ रिवाइज होगा वो लगभग 15 परसेंटाइल तक डाउन जा सकता है, यानी कि लगभग 200 जनरल के लिए टच कर सकता है, 200, 205 समथिंग। अब बात करते हैं कि NRI कोटे की आखिर सीट होती क्या है और MANAGEMENT कोटे की सीटें क्या होती है, कैसे सीटें आपको मिल सकती है NORMAL कोटे में। और साथ में आपको बताऊंगा कि two thou-, two hundred to three fifty को क्या करना चाहिए, यानी कि जिनका स्कोर 200 टू 350 आती है उन स्टूडेंट को कौन-कौन से स्टेट में टारगेट करना चाहिए, क्या NRI से करना चाहिए या मैनेजमेंट से करना चाहिए, या फिर आपको नॉर्मली सीटें मिल सकती है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। NRI कोटे के लिए सबसे पहले बताता हूँ तो NRI के को-, कोटे की जो सीटें होती हैं वो लिमिटेड स्टेट में ही होती है, जहाँ की फ़ी स्ट्रक्चर काफ़ी हाई होती है। और NRI को सीट लेने के लिए आपको बता दूं कि स्पॉन्सर होना चाहिए, आपका ब्लड रिलेशन होना चाहिए, लेकिन कुछ-कुछ स्टेट में ब्लड रिलेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। इस कंडीशन में आपको बता दूं कि NRI कोटे की सीट कुछ-कुछ स्टेट में नहीं होती है, लेकिन मैक्सिमम स्टेट में अवेलेबल है, खास करके प्राइवेट मेडिकल कॉलेज और DEEMED UNIVERSITY में अवेलेबल होती है। कुछ गवर्नमेंट में होती है, लेकिन गवर्नमेंट में सीट लेने के लिए आपका स्कोर काफ़ी अच्छा होना चाहिए। NRI के लिए अगर बात किया जाए तो आपको सीटें जो अवेलेबल है वो हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, पंजाब के साथ साथ आपको, अ, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, महाराष्ट्र, पौंडीचेरी, इसके बाद अगर बात किया जाए तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, वेस्ट बंगाल, बिहार और ऐसे ही बहुत सारे स्टेट हैं जहाँ की NRI कोटे से सीटें मिल सकती है। NRI कोटे से फ़ायदा ये होगा कि आपको कम स्कोर पे टॉप के क्लिनिकल ब्रांच और साथ, साथ में टॉप के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज या फिर DEEMED UNIVERSITY मिल सकती है, जहां पेशेंट लोड काफ़ी अच्छा हो या फिर क्वालिटी कॉलेज का काफ़ी अच्छा होता हो। तो इसके लिए आपको NRI के स्पॉन्सरशिप होना चाहिए और साथ में आपके पास बजट होना चाहिए। यहाँ पे एक पॉइंट और मैं मेंशन करना चाहूँगा कि वो स्टूडेंट जिनका स्कोर कम होगा उनको ऑब्वियसली सी बात है कि बजट हाई जाने वाला है, लेकिन जिनका स्कोर अच्छा है उनके लिए बजट लो जाएगा या फिर गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगी। तो आप अपने स्कोर के अकॉर्डिंग आप अपने टारगेट कर लें कि आप मैनेजमेंट या फिर NRI कोटे की सीट ले सकते हैं, आप कैपेबल हैं या नहीं हैं। यदि आप नहीं हैं तो आप लोअर क्लिनिकल ब्रांच के लिए ट्राई कीजिए। अगर लोअर क्लिनिकल ब्रांच के लिए भी कैपेबल नहीं है तो आप अभी से अपना प्रिपरेशन में लग जाए, नहीं तो साल बर्बाद हो सकता है, क्योंकि फोर्थ मंथ, फोर मंथ का गैपिंग है काउंसलिंग में और रिजल्ट के बीच को बीच में। तो इस कंडीशन में आप डाइवर्ट भी होंगे, तैयारी भी नहीं कर पाएंगे और आने वाला कुछ ही दिन में आपको फिर से एग्जाम देने पड़ेंगे, तो आपका अगला एग्जाम भी अच्छा नहीं जाएगा, यानी कि आपका कुल मिला के दो साल बर्बाद हो जाएगा, 2020-23 और 2020-24। तो इस कंडीशन में अपना प्रिपरेशन को अभी से स्टार्ट करें। अब हम बात करते हैं MANAGEMENT कोटे की सीट का। MANAGEMENT कोटे का मतलब होता है सेल्फ फाइनेंस, यानी कि पहले सेल्फ फाइनेंस को बोलते थे प्राइवेट कॉलेज के सीट सेल्फ फाइनेंस बोलते थे, और अब इसी को अपग्रेड करके MANAGEMENT कोटे की सीट बोली जाती है। लेकिन MANAGEMENT कोटे की सीटों को कैसे ली जाती है और उसका फ़ी क्या होती है? MANAGEMENT कोटे की सीट का मतलब होता है कि एक होता है प्राइवेट कॉलेज के अंदर गवर्नमेंट सीट, यानी कि स्टेट कोटे की सीट, और सेकेंड जो होती है सेल्फ फाइनेंस, फाइनेंस की सीट, उसे बोलते हैं MANAGEMENT कोटे की सीट। इसका फ़ी थोड़ा सा हाई होता है, लेकिन इस सीट को लेने के लिए यदि आप जस्ट एलिजिबल हैं तो बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं जहां आपको सीटें मिल सकती है, जैसे कि DEEMED UNIVERSITY में सीटें मिल सकती है, या फिर आपको कर्नाटका के क्यू कोटे की सीट को MANAGEMENT कोटे की सीट बोल सकते हैं, जिसको अदर कोटे की सीट बोलते हैं। ऐसे में आपको बात करूं तो राजस्थान में MANAGEMENT कोटे की सीटें अवेलेबल है, वेस्ट बंगाल में MANAGEMENT कोटे की सीटें अवेलेबल हैं, कर्नाटका में अवेलेबल है। कर्नाटका के साथ साथ अगर बात किया जाए आंध्र प्रदेश में भी MANAGEMENT कोटे की सीटें अवेलेबल है, हरियाणा में अवेलेबल है, हरियाणा के साथ साथ उत्तराखंड में भी आपको MANAGEMENT कोटे की सीटें अवेलेबल हैं। तो ओवरऑल बात किया जाए यूपी का, तो यूपी में NORMAL सीट अवेलेबल है, यूपी के अंदर NORMAL सीट अवेलेबल है, बिहार के अंदर भी NORMAL के साथ साथ NRI कोटे की सीट अवेलेबल है। कुछ कुछ ऐसे स्टेट हैं जहां NRI कोटे की सीटें नहीं है, जैसे मैं उत्तर प्रदेश के अंदर NRI कोटे की सीटें नहीं है। इस कंडीशन में आपको सिर्फ NORMAL कोटे के ही सीटें मिलेंगी, थ्रू काउंसलिंग मिलेगी, जो भी सीट मिलेंगे आपको थ्रू काउंसलिंग ही मिल सकते हैं, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं बन सकती है।
अब यहाँ पे दूसरा पॉइंट ये है कि क्या NRI कोटे की सीट हाई होती है और MANAGEMENT QUOTA की सीटें अगर हाई होती है तो क्या इसमें नेगोशिएशन भी चलती है या नहीं। जी हाँ, मैं आपको बता दूँ कि नेगोशिएशन कराना एक जेन्युइन रीजन है, लीगल प्रोसेस है, लीगल वे है। आप चाहें तो नेगोशिएशन करा सकते हैं कॉलेज के मैनेजमेंट से बात करके, क्योंकि कॉलेज में बहुत सारे ऐसे कॉलेज होते हैं जहाँ NRI कोटे के फ़ी काफ़ी हाई होते हैं, MANAGEMENT QUOTA के फ़ी काफ़ी हाई होते हैं और कॉलेज का सीट फुल नहीं हो पाती है। इस कंडीशन में अगर कॉलेज से अगर बात करते हैं तो कॉलेज नेगोशिएट करके आपको एक फिक्स प्राइस डील करती है। सपोज डेट अगर किसी कॉलेज का MANAGEMENT QUOTA या NRI कोटे के फ़ी 90 लाख पर एनम है, अगर आप कॉलेज से बात करते हैं, प्रॉपर बात करते हैं, साइंटिफिक रूप से अगर बात करते हैं अच्छे तरीके से, तो कॉलेज उसे थोड़ा नेगोशिएट करके उस 90 लाख पर एनम के फ़ी को 80 लाख पर एनम, 75 लाख पर एनम या फिर 70 लाख पर एनम पे दे सकती है। इसके लिए टर्म एंड कंडीशन भी होती है। आप किस समय कॉलेज में जा रहे हैं, क्या आप राउंड वन में जा रहे हैं, क्या आप राउंड वन से पहले जा रहे हैं, क्या आप राउंड टू के बाद जा रहे हैं, क्या आप मॉपअप राउंड में जा रहे हैं, क्या आप स्ट्रे वैकेंसी राउंड में जा रहे हैं। जितना ज़्यादा सीट उनके पास अवेलेबल होगा उसके अकॉर्डिंग ही वो नेगोशिएशन करते हैं। इस कंडीशन में यदि आपका स्कोर बहुत ही कम है और आप नेगोशिएशन के लिए सपोज डेट लास्ट राउंड में जाते हैं, इस कंडीशन में कॉलेज के पास बहुत ही कम सीट होती है, जैसे कि stray vacancy round, single seat अगर बचती है उनके पास तो वो जो सेम फी पे आपको वो सीट देंगे, या फिर वो NRI कोटे की सीट हो या MANAGEMENT QUOTA की सीट हो, उसका फी 90 लाख पर एनम है और सिर्फ वन सीट बची हुई है, सिंगल सीट बची हुई है, तो इस कंडीशन में आपको कोई नेगोशिएशन नहीं चलेगा। वहीं अगर बात किया जाए, अगर स्ट्रे वैकेंसी राउंड में किसी भी कॉलेज में अगर फाइव सीटें अगर वैकेंट है पर्टिकुलर ब्रांच का, तो वहाँ पर नेगोशिएशन आपको चल सकती है। लेकिन कुछ कॉलेज ऐसे होते हैं जहाँ राउंड वन से ही नेगोशिएशन चलती है, जैसे में उनका सीट काफ़ी ज़्यादा होती है, बजट काफ़ी हाई होती है और पिछले दो तीन साल में उनके सीटें को फिल करने में काफ़ी समस्या, काफ़ी समस्या को फेल, फेस करने पड़ती थी, तो इस कंडीशन में वो अभी से ही नेगोशिएशन कराना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको प्रॉपर कॉलेज से जाकर मैनेजमेंट से बातें करनी होंगी, क्या आप कंडीशन रखते हैं, क्या आप चीज़ों को रख रहे हैं उनके सामने। बहुत सारे ऐसे होते हैं जो किसान होते हैं, पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो कॉलेज को जो मैनेजमेंट होते हैं, चेयरपर्सन होते हैं, उनके स्थिति को देखते हुए नेगोशिएशन कर सकती है। लेकिन ऐसा मैक्सिमम कॉलेज में नहीं होती है, कुछ ही कॉलेज में ऐसा प्रोसेस की जाती है। ऐसे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, सपोज डेट कोई ऐसा कॉलेज है जिसका फी 90 लाख पर एनम NRI कोटे का है या फिर 90 लाख पर एनम MANAGEMENT QUOTA की सीट है। आप उस स्कोर पे आपको पर्टिकुलर आपको 200 स्कोर है या 300 स्कोर है, उस स्कोर पे आपको उस कॉलेज में सीटें मिल सकती है।
इस कंडीशन में ही आपको कॉलेज से बात करना होगा और वो कॉलेज आपको नेगोशिएट करेगी। ऐसा नहीं कि आपको ऐसा स्कोर है कि उस कॉलेज में सीट मिल ही नहीं सकती किसी भी कंडीशन में और आपने नेगोशिएशन के लिए गए, कॉलेज के मैनेजमेंट से बात किए और उस कॉलेज में सीट ना मिल के किसी और कॉलेज में सीट मिल रहा हो, तो आपको तभी जाना है जब आपके रैंक, आपके स्कोर पे पर्टिकुलर कॉलेज में सीटें मिल रही होती है। जैसे NRI की अगर बात किया जाए तो NRI कोटे से या MANAGEMENT कोटे से कुछ ऐसे भी कॉलेज होते हैं जहाँ सीट मिलना काफ़ी टफ होता है। जैसे मैं आपको डॉक्टर DY Patil Navi Mumbai में NRI कोटे से सीटें मिल सकती है, लेकिन ऐसे ही अगर बात किया जाए KMC का, ऐसे ही बात किया जाए आपको आ, सीट मिलने का, तो श्री रामाचंद्रा मेडिकल कॉलेज, तो इस कॉलेज में आपको टॉप के क्लिनिकल ब्रांच लेने में काफ़ी संघर्ष करने पड़ सकते हैं। ऐसे में बहुत सारे ऐसे DEEMED UNIVERSITY जैसे हमदर्द मेडिकल कॉलेज है, ऐसे में कुछ और भी PRIVATE मेडिकल कॉलेज है जैसे कर्नाटका के अंदर किम्स मेडिकल कॉलेज या फिर आपको रमैया मेडिकल कॉलेज, या फिर कुछ ऐसे भी स्टेट हैं जहाँ की NRI कोटे के फ़ी लगभग 40 लाख, 45 लाख, 30 लाख पर एनम होती है। इस कंडीशन में यदि आपका स्कोर 300 से बिलो है और टॉप का क्लिनिकल ब्रांच लेना चाहते हैं तो संभव नहीं हो सकता है। इसके लिए आपको रैंक पे भी वेरिएशन करेंगे। पिछले साल का आप रैंक कट ऑफ देखते हुए ही आप आगे प्रोसीड अपने आप को कर सकते हैं। अगर हम बात करें फ्री सर्विस का, तो फ्री सर्विस आप लोगों को वन टाइम मिलेगा। जिन्हों जिन्हें जो भी डाउट है, जो भी प्रॉब्लम आ रही है, वो चाहे तो वन टाइम कॉल करके अपने आप को संतुष्ट हो सकते हैं, अपना जो भी डाउट है उसे क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको पेड सब्सक्रिप्शन चाहिए तो पेड सब्सक्रिप्शन भी चाहे तो आप ले सकते हैं। इसके लिए आप जब चाहे तब कॉल कर सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लेने के बाद हम या हमारी टीम अलग से कॉन्टैक्ट नंबर प्रोवाइड करेगी आफ्टर पेड सर्विस, और साथ में ग्रुप में ऐड करेंगी जहाँ जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन अपडेट है वो आपको जाते रहेंगे। साथ में आपको बता दूँ, हेलो एवरीवन, मैं SK Singh मेडिकल काउंसलर। आज मैं बात करने वाला हूं NEET PG 2023 में वैसे स्टूडेंट जिनका नीट स्कोर 200 टू 350 आता है, वैसे स्टूडेंट को कौन-कौन से ब्रांचेज मिल सकती है, क्या बजट जा सकती है। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, which branch you will get NEET score 200 to 350, यानी कि आपको 200 टू 350 में कौन-कौन से ब्रांचेज मिल सकती है, क्या फी स्ट्रक्चर हो सकती है, क्या बजट जा सकती है, कौन-कौन से स्टेट में मिल सकती है, और साथ में how to select your dream branch. मैं आपको बता दूं साथ में कि 200 में नीट स्कोर लिया हूं तो इसका मतलब क्या हुआ, स्टूडेंट एलिजिबल नहीं है तो 200 पे सीटें कैसे मिलेंगी। और साथ में कट ऑफ रिवीजन को लेकर भी मैं बात करूंगा। कट ऑफ रिवीजन को भी स्क्रीन पे मेंशन किया हुआ है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उन सभी स्टूडेंट्स जिनका स्कोर 200 टू 350 आती है, तो आप चाहें तो Admission के लिए या फिर counselling guidance के लिए वीडियो का स्क्रीन पे या डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, वहाँ से आप कॉल कर सकते हैं। आपको सही और सटीक इन्फॉर्मेशन SM Education के तरफ के तरफ से आपको दी जाएगी।
साथ में आपको एक Google form दिया हुआ है, जिनका नीट स्कोर कम है, आप चाहें तो Google form को फिल कर सकते हैं। यहाँ से हम या हमारा टीम आप लोगों को कांटेक्ट कर लेंगे और डिस्काउंट रेट पे आपको सीटें दी जा सकती है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं उन स्टूडेंट के लिए जिनका कट ऑफ रिवीजन के बाद क्वालिफाइंग स्कोर आएगा, यानी कि जो क्वालिफाई होंगे। तो सबसे पहले स्टूडेंट के डाउट यह है कि क्या कट ऑफ रिवाइज होगा, कितने मार्क्स रिवाइज हो सकता है, कितने स्कोर पे स्टूडेंट क्वालिफाई कर सकते हैं। तो मैं जनरल के लिए बात करूं तो जनरल स्टूडेंट लगभग 200 टू 210 स्कोर जिनका है, वैसे स्टूडेंट आराम से NEET PG 2023 में after cut off revision, after second round आप एलिजिबल हो सकते हैं। लेकिन अगर कैटेगरी के स्टूडेंट की बात किया जाए, जैसे ओबीसी, एससी, एसटी के स्टूडेंट है, वैसे स्टूडेंट लगभग 185 टू 190 स्कोर आता है, तो वैसे भी स्टूडेंट एलिजिबल हो सकते हैं और उन स्टूडेंट को भी सीटें मिल सकती है, डिमांडिंग ब्रांच मिल सकती है, या फिर वो रेडियो हो, डर्मा हो, मेडिसिन हो, पीडिया हो, गाइनी हो, सारे क्लिनिकल ब्रांच मिल सकते हैं, डिपेंड करेंगे आपके बजट पे। तो आप यहाँ से श्योर हो जाएं और सिक्योर हो जाएं कि आप सभी स्टूडेंट क्वालिफाई होंगे जिनको जनरल से 200 टू 210 स्कोर आता है, या फिर कैटेगरी से ओबीसी, एससी, एसटी को 185 टू 190 आता है, आप सब स्टूडेंट क्वालिफाई कर जाएंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वैसे वैसे स्टूडेंट जिनका नीट स्कोर 200 टू 220 आता है, या फिर आप कैटेगरी से क्वालिफाई हैं या फिर जनरल कैटेगरी से क्वालिफाई हैं, उनका जो बजट जा सकता है, खास करके अगर बात किया जाए रेडियो डर्मा मेडिसिन पीडिया के लिए। सबसे पहले हम रेडियो डर्मा का बात करते हैं। रेडियो डर्मा का वैसे भी इंडिया में फ़ी काफ़ी ज़्यादा है, खास करके private medical college deemed university में। तो यहाँ पे आपको या फिर आपको NRI कोटे से सीटें मिलेंगी। NRI कोटे के लिए आपके पास स्पॉन्सर होना चाहिए, नहीं तो आपको MANAGEMENT QUOTA से सीट मिल सकती है। तो इस कंडीशन में आपको जो बजट जा सकती है रेडियो डर्मा के लिए, सभी कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए जिनका स्कोर 200 टू 220 आती है, आपको लगभग आपको 50 लाख से स्टार्ट होगा मिनिमम बजट। वैसे 50 लाख में तो मिलना नहीं है, लेकिन फिर भी लक बाई चांस एक दो सीटें बच जाती है तो आपको मिल सकती है। लेकिन आपको जो सीटें मिलेंगी 50 लाख, 60 लाख, 70 लाख, 80 लाख पर एनम, यहाँ तक कि आपको 1 सी आर भी पर ईयर जा सकता है। डिपेंड करेगा कि आप किस तरीके से काउंसलिंग कर रहे हैं, कौन-कौन से स्टेट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं जहां आपको ईजिली सीटें मिल सकती है, लेकिन बजट हाई चला जाएगा। तो आप चाहें तो इसके लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं दिए हुए नंबर पे, स्क्रीन पे दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आप Google form फिल कर सकते हैं, वहाँ से हमारी टीम आपसे कॉन्टैक्ट कर लेगी। अब हम बात करते हैं मेडिसिन, पीडिया, गाइनी, ऑर्थो के लिए। मेडिसिन, पीडिया, गाइनी, ऑर्थो के लिए सीट की बात किया जाए तो आपको इसके लिए भी 40 लाख से स्टार्ट होगा, लेकिन 40 लाख पे रेयर केस में ही सीटें मिल सकती है, लेकिन 50 लाख में आपको 100% सीटें मिल सकती है। 50 लाख पर एनम, 55 लाख पर एनम, 60 लाख पर एनम, 70 लाख पर एनम। इसमें आपको टॉप के कॉलेजेस मिल सकती है। आपको यहाँ पे MANAGEMENT QUOTA के साथ साथ NRI कोटे के सीटें अवेलेबल हो सकती है। अब हम बात करते हैं वैसे स्टूडेंट के लिए जिन्हें सर्जरी चाहिए, सर्जरी के लिए आपको लगभग आपको 35 lakh per annum to 40 lakh per annum, 45 lakh per annum या फिर आपको 50 लाख पर एनम लास्टली मिल सकती है। या फिर आप MANAGEMENT QUOTA से ट्राई करें या फिर NRI QUOTA से ट्राई करें, आपको सीटें मिल सकती हैं। अब बात करते हैं E N T, anaesthesia, ophtha, psychiatric के लिए। तो इसके लिए आपको जो बजट जा सकती है वो मिनिमम आपको 15 लाख से स्टार्ट होंगे। वैसे 15 लाख में मिलना मुश्किल ही है, रेयर केस में किसी किसी स्टेट में सीटें खाली रह जाती है तो मिल सकती है, लेकिन 20 लाख पर एनम में आपको मिल सकती है। 20 लाख, 25 लाख तक मिल सकती है, या फिर 30 लाख मैक्सिमम टू मैक्स आपको 35 या 40 लाख में आपको सीटें अवेलेबल हो सकती है और टॉप के कॉलेजेस मिल सकती है। अब हम बात करते हैं उन स्टूडेंट के लिए जिनका नीट स्कोर 220 टू 250 आती है। इनका भी सेम सिचुएशन जाएगा, सेम कंडीशन होगा। ऐसे में रेडियोडर्मा अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको जो बजट जा सकती है 50 लाख से स्टार्ट होगा। चांसेस कम है 50 में मिलना, कुछ कुछ स्टेट में सीटें बच जाती है जो आपको मिल सकती है 50 लाख पर एनम में, लेकिन आपको 60 लाख पर एनम, 70 लाख पर एनम, 80 लाख पर एनम या फिर आपको 90 लाख पर एनम या फिर 1 सी आर पर एनम में मिल सकती है। इसके लिए आपको रेडियोडर्मा के सीट के लिए आपको या फिर MANAGEMENT QUOTA ट्राई कर सकते हैं या फिर NRI। NRI की सीटें काफ़ी अवेलेबल है, काफ़ी MANAGEMENT QUOTA के भी सीटें हैं डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में, जो ओपन कोट कैटेगरी से जहाँ जो ओपन स्टेट है या फिर जो नॉन डोमिसाइल स्टेट है वहाँ पे आप ट्राई कर सकते हैं। बात करते हैं, आ, मेडिसिन पीडिया गायनी के लिए, मेडिसिन पीडिया गायनी और ऑर्थो के लिए, तो यहाँ पे आपको लगभग 40 लाख से, से स्टार्ट होगा। 40 लाख में luck by chance minority student को सीटें मिल सकती है। इसके साथ साथ आपको 45 लाख, 50 लाख, 60 लाख, 70 लाख, 80 लाख, 90 लाख भी पर ईयर जा सकता है। डिपेंड करेगा कि आप किस तरीके से काउंसलिंग कर रहे हैं, कौन कौन से स्टेट के फॉर्म भर रहे हैं, कि आप NRI के थ्रू जा रहे हैं या फिर मैनेजमेंट के थ्रू जा रहे हैं। हाई, अ, अच्छे कॉलेज के लिए आपको NRI या मैनेजमेंट में भी अच्छे अच्छे सीटें मिल सकती हैं। अब हम बात करते हैं जिन्हें सर्जरी की सीट चाहिए, आपको 35 लाख से माइनॉरिटी के स्टूडेंट को सीटें मिल सकती है, 30 टू 35 लाख पर एनम जो माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं। अदर स्टूडेंट को भी चांसेज है, लेकिन लक बाई चांस बाकी 40 लाख पर एनम में 100% सीटें मिल जाएंगी सर्जरी के। 45, 50, 60 तक आपको 100% सीटें या फिर मैनेजमेंट से लें या फिर NRI कोटे से। एनेस्थीसिया ENT का बात किया जाए या फिर ऑप्था का या फिर साइकेट्री का, तो ये आपको 15 लाख, 20 लाख, 25 लाख या फिर 30 लाख तक या 35 लाख तक आपको गुड कॉलेज मिल जाएंगे। अब हम बात करते हैं वैसे स्टूडेंट के लिए जिनका नीट स्कोर 252 280 आता है। इन स्टूडेंट के लिए भी सेम प्रोसेस होगा। अगर आपको रेडियोडर्मा के सीटें चाहिए, माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं तो आपको 40 लाख पर एनम में मिल सकता है। नॉर्मल स्टूडेंट को भी किसी किसी स्टेट में 40 लाख पर एनम मिल सकता है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट हो सकता है। 50 लाख का भी सीटें मिलेंगे, इनके लिए भी डिफिकल्टी लेवल को सामना कर सकता है, माइनॉरिटी को ईजिली मिल जाएगा। बात करते हैं यहाँ पे तो मैक्सिमम जो आपको बजट जा सकता है जो गुड कॉलेजेस के लिए वो 55 लाख, 60 लाख, 70 लाख, 80 लाख, 90 या फिर वन ईयर तक जा सकता है पर ईयर। वहीं आपको मेडिसिन, पीडिया, गायनी के लिए या ऑर्थो के लिए बात किया जाए तो आपको 40 लाख या 35 लाख में आपको माइनॉरिटी कॉलेज मिल सकती है जो माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं। अदरवाइज नॉर्मल स्टूडेंट के लिए, जनरल स्टूडेंट या फिर कैटेगरी वाले स्टूडेंट के लिए बात किया जाए तो 40 लाख से स्टार्ट होगा, 50, 60, 70, 80 या फिर 90 पर ईयर या वन ईयर जा सकता है। डिपेंड करेगा कि आप किस किस स्टेट का फॉर्म भर रहे हैं, कौन कौन से कॉलेजेस के लिए आप जा सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को लोकेशन बैरियर होता है, कॉलेज के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं, तो इस कंडीशन में आपको हाई बजट जा सकता है। यहाँ पे NRI और मैनेजमेंट का भी आप सहयोग ले सकते हैं। सर्जरी के बात किया जाए तो सर्जरी 25 लाख से स्टार्ट होगा माइनॉरिटी के लिए और ये 30 लाख पर एनम जाएगा। नॉर्मल स्टूडेंट को भी 25 से 30 तक सीटें मिल सकती है। यहाँ पे चांसेस काफ़ी अच्छा हो सकता है 25 टू 30 लाख पर एनम या 35 लाख पर एनम है। वहीं नॉन माइनॉरिटी स्टूडेंट के लिए भी इस स्कोर पे मिल सकती है। मैक्सिमम आपको 40 लाख पर एनम, 45 लाख या 50 या 60 लास्टली जा सकती है। NRI management भी यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। ENT anaesthesia, ophtha psychiatric के लिए अगर बात किया जाए या फिर आपको तो इस कंडीशन में आपको जो बजट जा सकती है वो 20 लाख से स्टार्ट होगा। माइनॉरिटी स्टूडेंट हो या फिर नॉर्मल स्टूडेंट हो, 20, 25, 30, 35 लास्टली आपको जा सकता है। अब बात करते हैं उन स्टूडेंट के लिए जिनका स्कोर 280 टू 350 आती है। यहाँ पे रेडियोडर्मा की बात किया जाए तो माइनॉरिटी स्टूडेंट को 40 लाख पर एनम में चांसेस बन सकती है। अदर स्टूडेंट को बात किया जाए जो OBC, SC, ST या जनरल से बिलोंग करते हैं, इन स्टूडेंट को 50 लाख, 55 लाख, 60 लाख, 70 लाख, 80, 90 या फिर 1 CR तक सीटें मिल सकती है। NRI management को आप यूज कर सकते हैं, अच्छा अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है टॉप के कॉलेजेस के लिए। लेकिन वहीं पे आप अगर general medicine, OBC, S, OBC, sorry, general medicine, OBGY या फिर पीडिया या गायनी के लिए सीट लेना चाहते हैं तो यहाँ पे माइनॉरिटी को आराम से 40 लाख पर एनम, 35 लाख पर एनम पर सीटें मिल सकती है। अन अदरवाइज नॉन माइनॉरिटी स्टूडेंट के लिए जो general, OBC, SC, ST, EWS से बिलोंग करते हैं उन्हें thirty five, sorry, forty lakh से स्टार्ट होगा। रेयर केस में कुछ कुछ स्टेट में सीटें मिल सकती है। अदरवाइज 45, 50, 55, 60, 70 या फिर 85, 80 या 90, 95 वन सीआर तक सीटें मिल सकती है। यहाँ पे भी आपको NRI कोटे से गोल्डन अपॉर्चुनिटी बन सकती है। MANAGEMENT QUOTA के भी सीटें आपको आराम से मिल सकती है। डिपेंड करेगा आप किस किस स्टेट में जाना चाहते हैं। सर्जरी के लिए भी आपको सेम प्रोसेस होगा, 20-25 लाख से स्टार्ट होंगे और ये आपको 40-45 तक जा सकती है। ENT anaesthesia, ophtha psychiatric की बात किया जाए तो यहाँ पे आपको 15 लाख से स्टार्ट होंगी, 15 लाख, 20 लाख, 25 लाख, 30 लाख, 35 लाख, लास्ट 40 लाख पे आपको सीटें अवेलेबल हो सकती है। अब हम बात करते हैं वैसे स्टूडेंट के लिए जिनका नीट स्कोर 300 या फिर 320 या फिर 320 टू 350 आती है। वैसे में आपको जो सीटें मिल सकती है वो रेडियो डर्मा का अगर बात किया जाए तो माइनॉरिटी को मैक्सिमम 40 लाख पर एनम में आसानी से सीटें मिल सकती है। डिपेंड करेगा आप किस किस स्टेट का फॉर्म भरे हैं, कौन कौन से स्टेट में माइनॉरिटी की सीटें हैं और आप किस माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं। अदरवाइज वैसे स्टूडेंट जो माइनॉरिटी से नहीं बिलोंग करते हैं उन्हें 40 लाख से स्टार्टिंग प्राइस होगा रेडियोडर्मा के लिए, और ये 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 90, 95 या फिर 1 CR तक जा सकती है। अब हम बात करते हैं मेडिसिन, पीडिया, गायनी, ऑर्थो के लिए। तो इसके लिए माइनॉरिटी स्टूडेंट को लगभग आपको 35 टू 40 लाख में आपको सीटें आराम से मिल सकती है। लेकिन नॉन माइनॉरिटी स्टूडेंट के लिए, जैसे जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी से जो बिलोंग करते हैं, उन स्टूडेंट के लिए 40 लाख में कुछ स्टेट में सीटें मिल सकती हैं, लेकिन इसके अलावा आपको 45, 50, 60, 70, 80 या 90 तक सीटें मिल सकती हैं। सर्जरी के लिए भी आपको 25 या 20 से स्टार्ट होगा और ये 40 लाख लाख पर एनम तक लास्ट जा सकता है या फिर 45 लाख तक, डिपेंड करेगा कॉलेज पे और लोकेशन पे। बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जो पर्टिकुलर स्टेट या फिर पर्टिकुलर कॉलेज नहीं लेना चाहते, क्वालिटी देखते हैं या लोकेशन देखते हैं, इस कंडीशन में वो फंस जाते हैं। लेकिन आप क्वालिटी देखेंगे क्योंकि सारे चीज़ें आपको नहीं अवेलेबल हो सकती है, या फिर आप क्वालिटी देखेंगे तो बजट बढ़ाना होगा, यदि क्वालिटी नहीं देखते हैं तो लो बजट में सीटें मिल सकती है। लेकिन आपको एनेस्थीसिया ENT के बात किया जाए या फिर आ, वो एनेस्थीसिया ENT ऑप्था या फिर साइकेट्री के बात किया जाए तो 15 लाख से स्टार्ट होगा, 20 लाख, 25 लाख या फिर 30 लाख, 35 लाख, 40 लाख लास्टली आपको जा सकता है। इजीली सीटें मिल सकती है, डिपेंड करेगा आपको कि कौन कौन से स्टेट में फॉर्म भर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके रखें, या फिर पेड सब्सक्रिप्शन चाहिए तो हम या हमारी टीम, हमारे एक्सपर्ट या हमारे काउंसलर से कांटेक्ट करने के लिए वीडियो का स्क्रीन पे या डिस्क्रिप्शन पे नंबर दिया है, वहाँ से आप कॉल कर सकते हैं, या फिर Google form दिया हुआ है, चाहे तो उस Google form को फिल करके आप रख सकते हैं। हमारी टीम आपको डिस्काउंट रेट पे आपको कॉल करके counselling Guidance देने की कोशिश करेंगे। जी हाँ दोस्तों, फिर मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा, आपका स्कोर जितना ही कम होगा, रैंक जितना ही ज़्यादा होगा, उस कंडीशन में आपका बजट हाई जाते हुए नजर आएगा। लेकिन कुछ कुछ ऐसे स्टेट हैं जहाँ NRI कोटे से फ़ी तो कम है लेकिन अच्छे कॉलेज आपको मिल सकते हैं। कुछ कुछ MANAGEMENT QUOTA के लिए कुछ स्टेट है जहाँ पे फ़ी बहुत ही कम है, आपको सीटें मिल सकती है। डिपेंड करता है आपके कि आप फॉर्म किस तरीके से भर रहे हैं, कौन कौन से स्टेट के भर रहे हैं, रजिस्ट्रेशन कौन कौन से स्टेट के लिए कर रहे हैं, क्या चांसेस है, क्या पॉसिबिलिटी है, क्या आपके पास एक इंफॉर्मेशन है। इसके अकॉर्डिंग अगर आप कॉल करते हैं तो आपको लास्ट राउंड तक आपको अच्छे क्लिनिकल ब्रांच में मिलने की चांसेस बनेंगे। फिलहाल के वीडियो में इतना ही दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।